Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग आज की वीडियो में crypto Market के न्यूज़ के बारे में। जितनी भी फिलहाल के टाइम पर मार्केट में आज के दिन बड़ी अपडेट्स है सबको इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं मार्केट सेंटीमेंट की। तो बात करें अगर फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की, तो फ्रेंड्स आज के दिन ये जो मीटर है आपको 50 पर देखने को मिली है, जो कि पूरे तरह से न्यूट्रल है, एकदम सेंटर पे, ना ही फियर साइड में है ना ही ग्रीड साइड में है। तो ये था मार्केट का इमोशन का कंडीशन। अब बात कर लेते हैं कॉइन मार्केट कैप पे, ओवरऑल मार्केट कैप क्या अभी टाइम पे, अभी टाइम में मार्केट में ग्रोथ है या गिरावट है। उसके बाद एक एक न्यूज़ को बड़ी आराम से समझने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स बात करें अगर ओवरऑल मार्केट कैप की, तो सुबह में जब मैंने वीडियो बनाया था उस टाइम से थोड़ा सा मार्केट कैप बढ़ा हुआ यहाँ पे देखने को मिल रहा है, 2.04 ट्रिलियन जो कि है अभी फिलहाल। और बात करें अभी के टाइम में मार्केट में ग्रोथ की, तो वो है 2% के आसपास में। तो चलो फ्रेंड्स अब चलते हैं न्यूज़ सेक्शन में और एक एक न्यूज़ को कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स बात करें अगर फर्स्ट न्यूज़ की, तो फ्रेंड्स ये आपको है यूक्रेन से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो यूक्रेनियन वॉलंटियर हैं वो क्या कर रहे हैं कि उसका मतलब कुछ वॉलंटियर ग्रुप है जो कि बिटकॉइन को डोनेशन के तौर पे एक्सेप्ट कर रहे हैं, जैसा कि रसिया से उनका टेंशन चल रहा है। और ये जो है एक स्टडी में फाइंड किया गया, मतलब ये जो रिपोर्ट है किस, कुछ, किसी स्टडी के द्वारा पता की गई है। तो चलो इस रिपोर्ट को थोड़ा सा देख लेते हैं, उसके बाद से बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें तो यहाँ पे है कि ये जो नॉन गवर्नमेंट है और ये जो वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक तरह से पूरी की तरह प्राइवेट है, गवर्नमेंट की नहीं है, जो कि क्या कर रही है तो फंड को कलेक्ट कर रही है। किस तौर पे कलेक्ट कर रही है फ्रेंड्स, तो यूक्रेनियन जो फोर्स है, जो वहाँ के फोर्सेज है, उनको सपोर्ट करने के लिए इस फंड को कलेक्ट किया जा रहा है। और ये जो फंड है ये बीट सॉरी बिटकॉइन बोल रहा हूँ मैं, आपको cryptocurrency के तौर पे जो एक्सेप्ट किया जा रहा है इस डोनेशन को, यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये रिपोर्ट के तौर पे पता चलिए, आप देख सकते हैं न्यू रिपोर्ट हैज अनवील्ड, जो कि खुलासा हुआ इस एक रिपोर्ट से। और ये जो फाइंडिंग है ये क्यों किया जा रहा है, या आखिर ये मतलब डोनेशन क्यों किया लिया जा रहा है और यूक्रेन फोर्स को सपोर्ट किस बेसिस पे किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक तौर पे टेंशन देखने को मिला है, रसिया से चल रहा है, और ऐसा भी एक्यूज देखने को मिला है, मतलब ऐसा आया है मुद्दा कि जो रशियन फोर्स वगैरह है वो बॉर्डर पे, यूक्रेन का जो बॉर्डर है रसिया का साथ जो बॉर्डर है वहाँ पे जो तैनात किया गया है, ऐसा बात निकल कर आया है। उस कारण से यहाँ पे कुछ जो गैर कानूनी जो संगठन है और जो कुछ वॉलंटियर ग्रुप है जो कि डोनेशन जो है crypto की एक्सेप्ट कर रही है अपने वहाँ के आर्मी जो फोर्सेज है उसको सपोर्ट करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है ये एक तरह का यहाँ पे बिटकॉइन सेलिंग को लेकर है, कुछ प्राइवेट, प्राइवेट कंपनी को लेकर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो रिकार्डो सेलिनस पेली पेलिगो हिंट्स, इन्होंने ऐसा इशारा दिया है कि जो इलेक्ट्रा ग्रुप है वो बिटकॉइन सेल कर रही है अपने स्टोर में। तो चलो इस न्यूज़ को थोड़ा सा देख लेते हैं, क्योंकि मैं डेली के डेली जितनी भी मार्केट में मेजर अपडेट्स होते हैं उनको ही कवर करता हूँ और अपने हर वीडियो में कम से कम 3-4 न्यूज़ दिखा देता हूँ। तो अभी के टाइम में आज मार्केट में यही सब न्यूज़ ही है, सो मैं यही सब न्यूज़ आपको दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख लो, ये जो है आपको ये जो सेलिनस ग्रुप है इसके प्रेसिडेंट है कौन, तो ये जो टेढ़ा मेढ़ा सा नाम है आप देख सकते हो।
ये जो इलेक्ट्रा ग्रुप स्टोर्स है इसके ऑनर भी हैं। तो इन्होंने ये इशारा किया कि यहाँ पे बहुत सारे पॉसिबिलिटीज हैं, कुछ ऐसे शॉप्स हैं जो बिटकॉइन को सेल कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव हैं उन्होंने अपना स्टेट करते हुए कहा कि due to the regulation of the central bank of Mexico, जैसा कि सेंट्रल बैंक ऑफ मैक्सिको भी जो रेगुलेशन कर रहा है उस कारण से इनकी जो कंपनी है वो crypto करेंसी इंटीग्रेशन जो है और ये जो एक बैंक ऐप है उस पर इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहा है, जिस कारण से उसने ये पॉइंट आउट करते हुए कहा कि जो इलेक्ट्रा ग्रुप है वो एक तरह से कॉमर्शियल इंस्टीट्यूशन है, मतलब कहने का मतलब व्यावसायिक बिजनेस लाइन सेक्टर का एक इंस्टीट्यूशन संस्था है जो कि सेल बिटकॉइन को जो है आराम से कर सकता है, वहाँ के लॉ को ये क्या करता है, ब्रेक नहीं कर रहा है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स इस न्यूज़ की बात करें तो ये फ्रेंड्स न्यूज़ है आपको थाईलैंड से आपको कनेक्टेड है। तो यहाँ पे देखा जाए तो former Thai central bank director जो है उन्होंने ऐसा प्रिडिक्ट किया है, उनका मानना है कि crypto बबल जो है बहुत जल्द इमर्ज होने वाली है। कब? तो इसी मार्च में आपको ये देखने को मिलेगी। तो चलो इस वाले न्यूज़ को भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे देखा जाए तो थाईलैंड के ये डायरेक्टर हैं जो कि फॉर्मर बैंक है थाईलैंड का, उसके ये डायरेक्टर हैं जिन्होंने वार्न किया है कि crypto में जो है बहुत ही जल्द क्रैश देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे है कि crypto currency bubble will emerge at the end of March. तो मार्च के अंत तक जो इनका मानना है कि crypto में बबल आने वाला है। तो बबल क्या होता है? तो फ्रेंड्स एक तरह का जो crypto Market में जो लिक्विडिटी है उसको लेकर होता है कि अचानक से मार्केट बहुत ज़्यादा पंप करना और उसके बाद से फिर धड़ाम से मार्केट गिर जाना। तो यहाँ पे वही है कि when liquidity in the financial market drops, जैसे ही लिक्विडिटी जो ड्रॉप करेगा तो उस तरह से क्रैश आएगा, जो कि इनका मानना है। अब क्रैश आता है नहीं आता है ये किसी के मानने ना मानने से कुछ होने जाने को नहीं है, क्योंकि अभी पूरा फरवरी पड़ा हुआ है, उसके बाद से मार्च पड़ा हुआ है और मार्च में क्या होगा, यही सब यही तरह जो लोग हैं जो अपने खुद स्टेटमेंट देते हैं और खुद अपने ही स्टेटमेंट को बाद में आगे चलकर काट भी देते हैं समय के साथ। तो इस चीज़ को आप कभी भी कहीं भी पढ़ने को मिले कि कोई कुछ प्रिडिक्ट किया है, तो देखो प्रिडिक्शन क्या है, तो वो एक तरह से आप उसको लकी ड्रॉ टाइप मानो, हो सकता है उनका प्रिडिक्शन सही बैठ जाए, हो सकता है उनका प्रिडिक्शन सही ना भी बैठे। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग पढ़ते हैं अगले न्यूज़ की तरफ। तो फ्रेंड्स अभी तक मैंने जितनी भी न्यूज़ बताई ना उसमें से ये न्यूज़ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, मतलब उस तरह से हम लोगों के लिए इंडियन यूजर के लिए उतनी भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ठीक है थोड़ा सा इससे जान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स ये वही बैंक है जिसने बीच में बहुत तरह के स्टेटमेंट दी हुई थी, जिसका नाम यूबीएस है, जो कि स्विट्जरलैंड की one of the largest bank में से एक है। और यहाँ पे इसने सजेस्ट क्या किया है कि आप जो है crypto करेंसी में अल्टरनेटिव वे, मतलब कुछ अलग तरह से इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। जैसे हम लोग अभी crypto करेंसी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, इससे हट के कुछ इन्होंने रास्ता बताया है और ऐसा इन्होंने क्यों सजेस्ट किया है, तो नीचे जब हम लोग इस न्यूज़ को थोड़ा डेप्थ में पढ़ेंगे तो सब कुछ क्लियर हो जाने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखा जाए तो इन्होंने कुछ जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी है जो कि इन्वेस्टर के लिए सजेस्ट किए हैं, जिससे कि वो जो crypto एसेट्स है उसमें गेन जो है कर सके और बहुत ही कम रिस्क के साथ कर सके। जैसा कि जो इन्वेस्टिंग होता है हम लोग बिटकॉइन, इथर और अदर crypto करेंसी में, इसके अलावा कुछ अलग सा स्ट्रेटजी उन्होंने बताया जिसमें रिस्क कम है और गेन उसमें है। तो यहाँ पे इनका कहना है कि there are several many ways Investor can assess this potential while avoiding the high volatility and regulatory risk of holding Bitcoin और राइवल क्रिप्टोज। इनका कहना है कि ऐसे बहुत तरह के रास्ते हैं जिस पर कि आप चल के इन्वेस्टिंग कर सकते हो और crypto के जो इतने हाई वोलेटिलिटी, मतलब ये जो मार्केट है और जितना इसमें रिस्क है, जैसे रेगुलेटरी रिस्क कहने का मतलब जिस तरह किसी भी तरह का, जैसे कैसे इंडिया में आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना हो रहा है जो रेगुलेट होगा आने वाले टाइम पे, क्या क्या रूल वगैरह देखने को मिल सकते हैं, अभी ये कुछ भी क्लियर नहीं है और भी बहुत स्ट्रिक्ट रूल आ सकते हैं सामने। तो यहाँ पे है कि रेगुलेटरी रिस्क वगैरह भी आपको देखने को मिल सकते हैं, तो मतलब यहाँ पे रिस्क तो है। तो इनका है कि मैं आपको कुछ स्ट्रेटजी सजेस्ट करता हूँ जिसके अकॉर्डिंग आप ट्रेड सॉरी इन्वेस्टिंग कर सकते हो। तो चलो फ्रेंड्स, नीचे जब हम लोग पढ़ेंगे तो इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें वो देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे छोटा मोटा डाटा है, जैसे कि इनका मानना है, जैसे कि इन्होंने कहा कि जिस तरह से नवंबर में, पिछले साल नवंबर में जो बिटकॉइन ने अपना क्या किया तो रिकॉर्ड हाई बनाया और उसी के बाद से इसने फिर क्या किया तो नीचे में आया। तो इनका मानना है कि ये जो एसेट क्लास में मतलब ये एक तरह से अपने आप को डिफेंस नहीं कर पा रहा है, जिस तरह से इतने कम पीरियड में इतना हाई और उसके बाद से फिर इतना लो पे आ जा रहा है, तो ये एक एसेट क्लास में इस तरह का क्वालिटी नहीं होना चाहिए। जैसे कि आपको पता है गोल्ड एक एसेट क्लास है जो कि एक नंबर मतलब टॉप वन है, मतलब एसेट क्लास की अगर रैंकिंग करो तो एक रैंक पे गोल्ड को एसेट क्लास में रैंकिंग की जाती है। तो फ्रेंड्स गोल्ड में एक तरह की प्रोटेक्शन फील होता है, एक तरह की सिक्योरिटी फील होता है। अगर आप गोल्ड आज लेकर रखे हो और आज से दो साल तीन साल अगर होल्ड करते हो, कुछ भी करते हो, तो उसमें ज़्यादा मतलब सेफ फील करते हो। ऐसा नहीं कि आज आप गोल्ड ले लिए तो तीन महीने बाद गोल्ड का आप दस हज़ार में लिए तो उसके तीन महीने बाद आपको एक हज़ार रुपये हो गया, ऐसा मतलब इतना वोलेटिलिटी नहीं होता, इतना ज़्यादा रेट इधर उधर नहीं होता है, समय के साथ ग्रोथ ही होता है और बेनिफिट ही होती है। तो इन्फ्लेशन जो भी होता है उसमें उतना ज़्यादा भयानक रूप से काम नहीं करता है। तो चलो फ्रेंड्स, अब ज़्यादा इस वाले न्यूज़ को, क्योंकि मैंने पहले से थोड़ा बहुत मैं हर न्यूज़ को रीड किया रहता हूँ तो इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मेन आते हैं कि ये इन्होंने कहना क्या चाहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने स्ट्रेटजी को जो बताया था, यहाँ पे देखा जाए तो द फर्स्ट स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी जो एनालाइज्ड जो उसकी सजेस्ट करते हैं, तो ये कहते हैं कि इन्वेस्ट इन कंपनीज। यहाँ पे crypto नहीं, यहाँ पे कंपनी कही जा रही है कि आप कंपनी में इन्वेस्ट करो that build the necessary infrastructure, जो crypto इकोसिस्टम के लिए नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं। और जैसे कि इन्होंने बोला कि जैसे कि citing they are likely to benefit from the move wide speed use of distributed ledger technology. ये जो एक टेक्नोलॉजी है डी एल टी, ये जो एप्लीकेशंस है इस तौर पे जो काम करती हो उस तरह की कंपनी पे आप काम करो। फिर ये वाली पैरा को देखो तो इसमें उसी तरह की चीज़ें, बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें इसमें इंक्लूड कर रखा है। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा हम नीचे आते हैं, मेन चीज़ को पढ़ते हैं सीधे हम लोग। तो इनका कहना है कि एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है इनके नज़रिया से कि आप उस प्लेटफॉर्म पे इन्वेस्ट कर सकते हो जो कि D L T based application पे काम करती हैं। अब नीचे में थोड़ा सा आते हैं और यहाँ पे इनका ये है कि पाँच से दस साल में जैसे कि टेक्नोलॉजी कितना डिमांडिंग होता है, कितना एफिशिएंसी लेवल बढ़ते रहते हैं, आप इसमें अच्छा बेनिफिट बना सकते हो। उसके अलावा इनको सेक्टर इन्होंने बताया यहाँ पे, तो मैं इसको हाईलाइट करता हूँ, आप देख सकते हो इसमें इन्होंने लगभग लगभग जितने सेक्टर है सबको इंक्लूड कर दिया है। आप देख सकते हो इंटरनेट है, फिनटेक है, सॉफ्टवेयर है, आईटी सर्विसेज है, कंज्यूमर है, इंश्योरेंस है, उसके अलावा डिजिटल एसेट टेक्नोलॉजी, फिर इस तरह से बहुत सारे, फिर यहाँ पे ऑटोमेशन देख सकते हो, कंसल्टिंग। तो मेन रीजन आप समझ गए कि इन, इनका कहना है कि crypto से अच्छा आप जो crypto के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर या crypto के लिए जो फ्यूचर में बहुत तरह के मतलब अलग अलग तरह के जो काम हो रही है उस कम उस कंपनी को ही आप पकड़ लो। जैसे कि हाल में ही अमिताभ बच्चन का जो एक मैंने वीडियो बनाया था जिसको बताया था कि उन्होंने एक कंपनी थी जो कि crypto के मतलब crypto पर कुछ काम करती थी, crypto का कुछ बनाती बनाती थी। उस कंपनी में 2016 के 2014 में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था और उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिला था दो साल में। तो चलो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं अगली न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स इस वाली न्यूज़ को बात करें तो ये एक जो डाटा है ये आपको crypto Market के लिए डाटा है, तो इसे तो आप जरूर से देख लेना। अगर अभी तक आप वीडियो पर बने हो तो थोड़ा सा रुक जाओ, पैसेंस बना लो। तो ये है फ्रेंड्स कि ग्लोबल crypto और जो ब्लॉकचेन इन्वेस्टमेंट है ये 2021 में काफ़ी ही ज़बरदस्त इसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। और राइजिंग कितना हुआ है तो साढ़े पाँच गुना हुआ है। और यहाँ पे कितना तक पहुँचा है तो 30 बिलियन डॉलर तक पहुँचा है। तो नीचे इसमें ज़्यादा मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, आपको सीधे मेन बात है बस वो बताऊँगा। तो यहाँ पे ये कही जा रही है कि साढ़े पाँच गुना जो है बढ़ा है कब, तो प्रीवियस साल मतलब जो 2021 था उस 2021 में, इस 2021 में इसने परफॉर्मेंस दिया है, 30 बिलियन डॉलर कलेक्ट किया है, साढ़े पाँच गुना बढ़ा है। कब, तो 2021 से पहले का अगर रिकॉर्ड देखा जाए तो। और 2021 इसके लिए क्या रहा तो केपीएमजी ने इसे बोला है 2021 में कि ये जो ब्लॉकबस्टर ईयर रहा किसके लिए, तो crypto और ब्लॉकचेन के लिए। जैसे कि 2021 में आपको पता है कि बिटकॉइन ने ऑल टाइम हाई भी बनाया, उसी के साथ बहुत सारे करेंसीज मतलब सॉरी crypto कॉइन थे जिसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया और बहुत ही बेटर परफॉर्म, मतलब 2021 में बहुत ही लोग जो थे crypto Market से जुड़े हैं। साथ ही साथ इंडिया में भी इसने काफ़ी ज़्यादा अपना पकड़ मजबूत किया। 2021 में नए नए बहुत रिकॉर्ड टूटे, तो इस तरह से 2021 इसके लिए बहुत अच्छा रहा, वही यहाँ पे कहना था। अब थोड़ा सा और इसका अगर डिटेल देखें तो यहाँ पे आपको क्लियर कर देता हूँ कि देख लो फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसा है कि 2021 से पहले यहाँ पे है कि राइजिंग फ्रॉम, आप देख सकते हो 2020 में फ्रेंड्स यहाँ पे कितना था तो 5.4 बिलियन डॉलर था 2020 में crypto Market का, और वहीं पे ये 30 बिलियन डॉलर तक गया कब, तो 2021 में, मतलब उससे पहले 5.4 और उसके बाद से 30 बिलियन डॉलर, तो इसीलिए बोला गया कि साढ़े पाँच गुना बढ़ा। और ये जो साल था 2021 इसके लिए ब्लॉकबस्टर ईयर रहा crypto और और सॉरी ब्लॉकचेन के लिए, जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है उसके लिए। जैसा कि एनएफटी वगैरह भी पता है काफ़ी ज़्यादा डिमांड में इधर ही आए, डेफाई वगैरह सब कुछ जितने भी चीज़ थे 2021 में ही आए। आने वाले टाइम में ये भी रिकॉर्ड जरूर बीट होगा। तो चलो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।